Siddharth और शहनाज का एक नया गाना आने वाला है। जी हाँ, सिद्धार्थ हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनका और शहनाज का एक ऐसा प्रोजेक्ट जो अब तक कंप्लीट नहीं हुआ था। आ, हम सभी बेसब्री से उसका इंतज़ार कर रहे थे, अब वो रिलीज़ होने वाला है। और वो प्रोजेक्ट भी कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं, बल्कि सारेगामा ऑफिशियल का प्रोजेक्ट है। श्रेया घोषाल की आवाज़ है और उस गाने को सारेगामा रिलीज़ करने वाला है। अब उस गाने को देखने के लिए कितना एक्साइटमेंट है लोगों में, क्योंकि कुछ अंश उस गाने के शूट कर लिए गए थे, थोड़ा कुछ बाकी रहा था और इसीलिए उस गाने का नाम अधूरा रखा गया है। गाने का नाम अधूरा है। आ, मुझे नहीं पता कि इस गाने के बोल चेंज किए गए हैं या उन्हें दोबारा गाया गया है, क्योंकि शूट कर लिया गया था, काफ़ी चंक शूट किया गया था, काफ़ी चंक बाकी था। तो श्रेया घोषाल के इस आवाज़ में आने वाले इस गाने को जो है डेडिकेट करते हुए सिडनाज सॉन्ग कहा गया है और कहा गया है कि एक अधूरा गाना, एक अधूरी कहानी। मैंने इसके लिए थंबनेल में लिखा है अधूरा गाना मगर अमर प्रेम, सच्चा प्रेम, पूरा प्रेम। तो सिद्धार्थ और शहनाज के इस गाने में क्या होगा? क्या उनकी प्रेम कहानी का जिक्र होगा? उनकी प्रेम कहानी का जिक्र हो, किसी और प्रेम कहानी का जिक्र हो, कोई और कहानी हो, लेकिन ये ज़रूर है कि कुछ ऐसे मोमेंट्स होंगे जो अब तक हमने नहीं देखे हैं और हम उसे देखने के लिए तरस रहे हैं। जी हाँ, सिद्धार्थ और शहनाज के जो भी शॉर्ट्स अवेलेबल हैं वो पब्लिक डोमेन में नहीं भी थे तो वो आ चुके हैं और एक बार वो पब्लिक डोमेन में आए तो वायरल हो गए हैं, क्योंकि सब लोग उसे बार बार देखते हैं। आप लोग मुझे बताइए कि हालांकि ये तो बिग बॉस तेरह के बाद से ही लोग देख रहे थे, लेकिन दो सितंबर के बाद से, दो सितंबर से लेकर आज हम चौदह अक्टूबर तक आ गए हैं, लगभग एक महीना बारह दिन हो चुके हैं। इन बयालीस तिरालीस दिनों में, इकतीस का महीना था, तिरालीस दिनों में किसने कितनी बार ये गाना देखा होगा? I mean Siddharth Shehnaaz Sidnaaz के वीडियोस देखे होंगे, कौन-कौन से फुटेजेस देखे होंगे। जो लोग सिडनाज के हार्डकोर फैंस नहीं थे, उनको पसंद करते, उन सब ने देखे हैं और बार बार देखे हैं। जो लोग भी मुझसे मिले उन्होंने जिक्र किया, ये वीडियोस हमने देखे, ये वीडियो शेयर किया, ये बात की, क्योंकि वो कहीं ना कहीं दिमाग में चढ़ी हुई है वो बात कि एक ऐसी प्रेम कहानी जो अब कभी पूरी नहीं हो पाएगी, मुकम्मल नहीं हो पाएगी। लेकिन हाँ, हम सभी उस कहानी को, उसके किरदारों को, दोनों को बहुत प्यार करेंगे। तो अब सिद्धार्थ और शहनाज के शूट के बिहाइंड द सीन्स होंगे, आ, कहानी होगी, कुछ नए वीडियो होंगे, फुटेजेस होंगी जिसका बेसब्री से इंतज़ार होगा। शहनाज फ़िलहाल उन्होंने हौसला रख के लिए एक दिन निकाला था, कुछ घंटों में उन्होंने कुछ इंटरव्यूज़ किए, <clears throat> कुछ प्रमोशनल वीडियोस किए जिसको काट करके उस फिल्म का प्रमोशन किया जा रहा था। हालांकि हमने क्लियरली देखा कि शहनाज कितनी डाउन थी, लेकिन अपने प्रोफेशनल कमिटमेंट को पूरी तरह से निभा रही थी।
जैसे ही उनकी तरफ से सवाल हटता वो तुरंत मुंडी नीचे कर लेती, उनकी आंखों में, उनके चेहरे में, उनके पॉस्चर में एक उदासी आ जाती। फिर जैसे ही कैमरा आता वो पूरी अपनी एनर्जी अप करके बात करने की कोशिश करती। लेकिन ये जो गाना आएगा सिडनाज का, इसमें दोनों हंसते खिलखिलाते हुए दिखाई पड़ेंगे, क्योंकि ये शूट किया गया जो हिस्सा है तब सब कुछ अच्छा था, सिद्धार्थ थे, भविष्य की उम्मीद थी, भविष्य की प्लानिंग थी और दोनों एक कपल थे, दोनों ने जाकर गाना शूट किया था। अब इस गाने का बेसब्री से इंतज़ार है। मुझे लगता है गाना आते ही एक घंटे में पता नहीं कितने व्यूज़ इसके हो जाएंगे। सब गानों को मात दे देगा ये गाना, क्योंकि लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। और श्रेया घोषाल ऑलरेडी शहनाज को और सिद्धार्थ को पसंद करती थी। हमने इंटरव्यू किया था जहां उनके बारे में बात भी की थी। मैं आप वो इंटरव्यू का वो हिस्सा ज़रूर शेयर करूँगी। आप लोग इस गाने को लेकर कितने एक्साइटेड हैं? देखिए, हम वक्त की सुई को पीछे घुमा नहीं सकते। जो हो गया है उसको अन आ, मतलब ना हुआ ऐसा नहीं कर सकते, उसको मिटा नहीं सकते, लेकिन उन यादों को चेरिश कर सकते हैं जो हम कर रहे हैं और ये हौसला रख सकते हैं कि शहनाज जो है खुश रहेंगी, मुस्कुराती रहेंगी। और अब इस गाने में हमें सिद्धार्थ का जो है और शहनाज का की केमिस्ट्री दिखाई पड़ेगी। एक बात मैं ज़रूर बताना चाहूँगी, ये उसका पोस्टर है जहाँ पर आरआईपी में जो मोमबत्ती लगाते हैं वो लगाई गई है और लिखा है एक अधूरा गाना अधूरी कहानी। लेकिन जो बहुत ख़ास बात है, इसमें ये पोस्ट डाल करके लगभग छः घंटे हो चुके हैं, 2000 कमेंट्स आ चुके हैं और इन 2000 कमेंट्स में से लगभग 80% कमेंट्स ये हैं कि आपने सिद्धार्थ शुक्ला को टैग क्यों नहीं किया, क्योंकि इस गाने में अच्छा टैग कर दिया उन्होंने, पहले टैग नहीं किया था, अब सिद्धार्थ शुक्ला को टैग कर दिया क्योंकि सब लोगों ने कमेंट किया। तो उन्होंने पहले शहनाज गिल, श्रेया घोषाल उन लोगों को टैग किया था और हैशटैग में डाला था सिद्धार्थ शुक्ला। लेकिन अब जो है ये देखिए, उन्होंने सिद्धार्थ शुक्ला को टैग कर दिया है, यहाँ पर शहनाज और सिद्धार्थ शुक्ला दोनों को टैग कर दिया है। तो हम सभी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आप इस गाने का कितनी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, कितनी बार देखेंगे और ये गाना आपके लिए क्या मायने रखता है। ज़रूर मैं पढ़ूंगी सारे कमेंट्स और हम मिलेंगे अगले वीडियो में। फ़िलहाल के लिए बस इतना।